नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज राजगुरु और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं H P T G T commission arts के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और ये तीन प्रैक्टिस सेट्स की सीरीज है जिसको हम डिस्कस करने वाले हैं अलग अलग वीडियोस में। और ये तीनों के तीनों प्रैक्टिस सेट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाके। तो एडवांस लेवल के ये सारे के सारे प्रैक्टिस सेट्स हैं जिसमें आपके सभी सेक्शंस इंक्लूड होंगे, जिसमें शामिल है current GK, HP GK, history, polity, geography, economics, reasoning, philosophy और साइकोलॉजी। तो ये सभी सेक्शंस आप डाउनलोड कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन लिंक पर जाके। कुल ये तीन सेट की सीरीज है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बने? और ये चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर है, जबकि इसका सही जवाब है ऑप्शन बी करमबीर सिंह। तो करमबीर सिंह भारतीय नौसेना के नए प्रमुख बने हैं। अगला प्रश्न है, विश्व गुरैया दिवस कब मनाया जाता है? और ये चार ऑप्शंस, जबकि इसका सही जवाब है ऑप्शन सी 20 मार्च। तो 20 मार्च को बर्ड स्पेरो डे या विश्व गुरैया दिवस मनाया जाता है। तीसरा प्रश्न है, ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2020 का एकल पुरुष खिताब किसने जीता? और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी नोवाक जोकोविच। तो नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियाई ओपन 2020 का एकल पुरुष खिताब जीता है। World games athlete of the year 2020 का खिताब किसने जीता? और ये चार ऑप्शंस, जबकि सही जवाब है ऑप्शन ए रानी रामपाल। तो रानी रामपाल 2020 की games athlete of the year. Hosni Mubarak, जिनका फरवरी 2020 में निधन हुआ, किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? और इसका सही जवाब ऑप्शन बी मिस्र। तो मिस्र के राष्ट्रपति हुआ करते थे होस्नी मुबारक और फरवरी में इनका देहांत हुआ इस साल 2020 में। फरवरी माह में किस राज्य में इंटरसिटी बस सेवा की शुरुआत की गई? और ये चार ऑप्शन है गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक और गोवा, जबकि इसका सही जवाब है ऑप्शन बी महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र ने इंटरसिटी बस सेवा की शुरुआत की। श्री रामायण एक्सप्रेस में कुल कितने कोच है? और ये चार ऑप्शंस आपके पास, जबकि इसका सही जवाब ऑप्शन सी 10। तो श्री रामायण एक्सप्रेस में कुल 10 कोचेज शामिल हैं।
अगला प्रश्न, अटल भूजल योजना के लिए भारत ने विश्व बैंक के साथ कितने मिलियन डॉलर ऋण के लिए हस्ताक्षर किया है? And these are the four options और इसका सही जवाब आएगा ऑप्शन सी 450 मिलियन डॉलर। संयुक्त उद्यम बिजली परियोजना हेतु भारत ने जून 2020 में किस देश के साथ समझौता किया है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी भूटान। तो भूटान के साथ जून 2020 में संयुक्त उद्यम बिजली परियोजना हेतु भारत ने भूटान के साथ साइन किए थे समझौते पर। सुकन्या समृद्धि खाता योजना में अब ब्याज दर आठ दशमलव चार प्रतिशत से घटाकर कितने प्रतिशत कर दी गई है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए सात दशमलव छः प्रतिशत। तो आठ दशमलव चार से अब यह दर हो चुकी है सात दशमलव छः प्रतिशत। हिमाचल प्रदेश कला संस्कृति व भाषा अकादमी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? और ये चार ऑप्शंस आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पर, जबकि इसका सही जवाब है ऑप्शन सी उन्नीस सौ अड़सठ। तो उन्नीस सौ अड़सठ में हिमाचल कला संस्कृति भाषा अकादमी की स्थापना हुई। किस रियासत ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों की मदद नहीं की थी? और इसका सही जवाब है ऑप्शन डी बुशहर। तो बुशहर रियासत ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों का साथ देने से मना कर दिया था। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में सामाजिक वानिकी परियोजना किस वर्ष शुरू हुई थी? और इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 1980-81 में। उन्नीस सौ सतासठ में गठित हिमाचल प्रदेश विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी थी? और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी साठ। तो साठ सदस्य निर्वाचित थे उन्नीस सौ सतासठ में गठित हिमाचल विधानसभा में। 26 जनवरी 1948 को All India State People's Conference कहां पर आयोजित की गई? और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी शिमला। तो शिमला में 26 जनवरी 1948 को All India State People's Conference का आयोजन किया गया था। किस मुगल सम्राट ने 1678 के आसपास चंबा रियासत के सभी मंदिरों को तोड़ने के आदेश दिए थे? और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी औरंगजेब। तो औरंगजेब ने 1678 में चंबा में सभी मंदिरों को तोड़ने का आदेश दिया था।
अगला प्रश्न है, सिखों ने किस वर्ष लाहौल को अपने कब्जे में लिया था? और ये चार ऑप्शंस आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, और इसका सही जवाब ऑप्शन डी 1840-41। तो 1840-41 में सिखों ने लाहौल को अपने अधीन कर दिया था। मंडी में ब्यास नदी का सस्पेंशन ब्रिज किस वर्ष बनाया गया था? और ये चार ऑप्शंस आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, जबकि इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 1878। तो मंडी में ब्यास नदी पर सस्पेंशन ब्रिज 1878 में बना था, जिसे विक्टोरिया ब्रिज के नाम से हम जानते हैं। सिरमौर के किस शासक ने अपने प्रशासन को ब्रिटिश पद्धति में ढालने की कोशिश की थी? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी शमशेर प्रकाश। तो राजा शमशेर प्रकाश ने ब्रिटिश पद्धति में ढालने की कोशिश की थी अपने प्रशासन को। जब कांगड़ा रियासत के राजा हरिचंद को मरा हुआ मान लिया गया तो उसकी जगह पर कौन सा राजा गद्दी पर बैठा? और ये चार ऑप्शंस आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, जबकि इसका सही जवाब है ऑप्शन बी करमचंद। तो करमचंद राजा हरिचंद के बाद गद्दी पर बैठने वाले शासक हुए थे। तंगनू रोमाई जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी शिमला। तो शिमला में मौजूद है तंगनू रोमाई जल विद्युत परियोजना। अगला प्रश्न, हिमाचल प्रदेश में दूध गंगा स्कीम किस बैंक के सहयोग से चलाई गई? और ये चार ऑप्शंस आप देख रहे हैं और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी नाबार्ड। तो National Bank for Agriculture and Rural Development के तहत हिमाचल में दूध गंगा स्कीम की शुरुआत हुई है। छड़ियों का मेला और तीज का त्योहार हिमाचल प्रदेश में कहां पर मनाया जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी नाहन। तो नाहन प्रसिद्ध है छड़ियों के मेले और तीज के त्योहार के लिए। अगला प्रश्न, त्रिलोकपुर मंदिर का निर्माण कालाआम में 1573 में किसने करवाया था? और ये चार ऑप्शंस आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए दीप प्रकाश। तो दीप प्रकाश ने त्रिलोकपुर मंदिर का निर्माण करवाया था, जिसे चौरासी घंटियों की देवी के मंदिर के नाम से जाना जाता है। नलवाड़ी मेला किस जिले में मनाया जाता है? और ये चार ऑप्शंस आप देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पर, और इस प्रश्न का सही जवाब आएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि नलवाड़ी मेला मनाया जाता है बिलासपुर में, और यह शुरू किया था डब्ल्यू गोल्डस्टीन ने, जो कि एक पशु मेला है, अर्थात व्यापारिक मेला। चबूतरा हिल्स किस जिले में स्थित है? सिरमौर, सोलन, शिमला या फिर हमीरपुर? और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी हमीरपुर। तो हमीरपुर में स्थित है चबूतरा हिल्स।
पहाड़ी साहित्य के क्षेत्र में बाबा काशीराम पुरस्कार जीतने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? और इसका सही जवाब है ऑप्शन बी जयदेव किरण। तो जयदेव किरण को पहली बार पहाड़ी गांधी बाबा काशीराम पुरस्कार मिला था। हिमाचल की सबसे प्राचीन चित्रकला शैली कौन सी थी? ऑप्शन है कांगड़ा शैली, गुलेर शैली, बसोली शैली या फिर इनमें से कोई नहीं। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी बसोली शैली। तो बसोली शैली हिमाचली चित्रकला की सबसे प्राचीन शैली मानी जाती है। हिमाचल का सबसे बड़ा प्रशासनिक मंडल कौन सा है? शिमला, कांगड़ा, मंडी या फिर इनमें से कोई नहीं। और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी मंडी। तो मंडी सबसे बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव जोन है हिमाचल प्रदेश में। कुलिंद स्थायी रूप से कहाँ के निवासी थे? और ये चार ऑप्शंस आपके स्क्रीन पर है, कुल्लू, शिमला और सिरमौर, चंबा या फिर कांगड़ा। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी शिमला और सिरमौर। तो शिमला और सिरमौर के प्राचीन निवासी माने जाते हैं कुलिंद। तोंस नदी में कौन सी धातु पाई जाती है? जिप्सम, सोना, चांदी या फिर सीसा। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी सीसा। तो तोंस नदी में पाई जाने वाली धातु है सीसा। सिरमौर के राजवन में CCI cement corporation of India की सीमेंट फैक्ट्री किस वर्ष स्थापित की गई? उन्नीस सौ तिरसठ, इकहत्तर, अस्सी या फिर चौरासी में? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 1980। तो 1980 में सीमेंट कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने राजबन में अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी। किन्नौर का लिप्पा असरंग अभयारण्य इनमें से किसके लिए प्रसिद्ध है? और ये चार ऑप्शन आप एक बार देख लीजिए अपनी स्क्रीन पर। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन ए याक। तो याक के लिए जाना जाता है किन्नौर का लिप्पा असरंग अभयारण्य। हिमाचल बॉटनिकल गार्डन कहाँ पर स्थित है? ठियोग, नालदेहरा, कुफरी या फिर चायल। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी कुफरी। तो कुफरी में मौजूद है हिमाचल बॉटनिकल गार्डन। हिमाचल में संतरों का उत्पादन मुख्यतः कहाँ पर किया जाता है? शिमला या मनाली, कुल्लू या कांगड़ा, सिरमौर व ऊना या फिर बिलासपुर व हमीरपुर। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी कुल्लू और कांगड़ा। तो कुल्लू और कांगड़ा में संतरों का सर्वाधिक उत्पादन होता है।
अठारह में हिमाचल में भू सुधारों की शुरुआत किसने की थी? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी कर्नल रियू। तो कर्नल रियू ने अठारह में भू सुधारों की शुरुआत की थी हिमाचल प्रदेश में। मृकुला देवी मंदिर कहाँ पर स्थित है? स्पीति, लाहौल, भरमौर या फिर करसोग। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी लाहौल। तो लाहौर में स्थित है मृकुला देवी का मंदिर। ज्वालाजी मंदिर से 1300 संस्कृत ग्रंथों को लूटकर दिल्ली ले जाने वाला सुल्तान कौन था? और इसका और ये चार ऑप्शंस देखिए, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह तुगलक, औरंगज़ेब या फिर महमूद गजनवी। और इस प्रश्न का सही जवाब है फिरोज शाह तुगलक। झांझर किस ज़िले का लोक नृत्य है? कांगड़ा, शिमला, मंडी या फिर चंबा। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी चंबा। तो चंबा का फ़ेमस लोक नृत्य है झांझर। हालदा त्योहार हिमाचल के किस ज़िले में मनाया जाता है? कुल्लू, चंबा, किन्नौर या फिर लाहौल स्पीति। और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन डी लाहौल स्पीति में।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और पाइए इसी तरह की लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियोस।